वेलकम दोस्तों, आप सभी लोगों का एक बार फिर से स्वागत है मेरा JH Tree Hindi YouTube channel पे। तो दोस्तों, मेरी इस वीडियो को शुरू करने से पहले मेरा आप सभी शिव भक्तों से एक निवेदन है कि मेरी इस वीडियो को लास्ट अंत तक ज़रूर देखें और मेरे चैनल को भी लाइक, सब्सक्राइब और बेल आइकन की घंटी को भी प्रेस कर लें, ताकि मेरी और भी ऐसी पेड़ पौधों से रिलेटेड जानकारी आप सभी लोगों तक सबसे पहले पहुँच जाए। दोस्तों, भगवान शिव का सबसे ज़्यादा प्रिय बेलपत्र का पौधा होता है और हमारे शास्त्रों में शिवलिंग पर बेलपत्र को चढ़ाने के बारे में कई नियम बताए गए हैं। और दोस्तों, यह नियम हर शिव भक्तों को ज़रूर मालूम होने चाहिए। दोस्तों, यह सावन का महीना बहुत ही खास रहने वाला है, क्योंकि 19 वर्षों के बाद सावन का महीना दो माह तक रहेगा। साथ ही सावन के महीने में कुल आठ सावन सोमवार आएँगे और सावन के महीने में जो शिव भगत सच्चे मन से भोलेनाथ की आराधना और पूजा करते हैं, उसकी सभी तरह की मनोकामनाएँ जल्दी ही पूरी हो जाती है। क्योंकि दोस्तों, सावन का महीना भगवान शिव का सबसे प्रिय महीना होता है और सावन में शिवलिंग पर जल चढ़ाना और भोलेनाथ की प्रिय चीज़ों को अर्पित करने पर सभी तरह के कष्ट भी दूर होते हैं और जीवन में सुख समृद्धि और हर तरह की मनोकामनाएँ पूरी होती है। दोस्तों, हमारे हिंदू शास्त्रों में शिवलिंग पर बेलपत्र को चढ़ाने के बारे में कई महत्वपूर्ण नियम बताए गए हैं। तो दोस्तों, आज मैं आप लोगों को अपनी इस वीडियो में बताऊंगा कि शिवलिंग पर बेलपत्र कैसे चढ़ाना चाहिए। दोस्तों, बेलपत्र को भगवान शिव को अर्पित करने से पहले यह ज़रूर देख लेना चाहिए कि यह कहीं से भी कटा फटा नहीं होना चाहिए और सिर्फ बेलपत्र की तीन पत्तियां ही भगवान शिव को चढ़ती है। वैसे तो दोस्तों, भगवान शिव एक लोटा जल और एक बेलपत्र चढ़ाने से ही जल्दी प्रसन्न हो जाते हैं और सावन के महीने में बेलपत्र का पौधा भी आसानी से मिल जाता है। और ऐसे में आप लोग शिवलिंग पर 11, 21, इक्यावन और 101 बेलपत्र को चढ़ा सकते हैं। और दोस्तों, भगवान शिव को हमेशा उल्टा बेलपत्र यानी चिकनी सतह की तरफ वाला भाग स्पर्श करते हुए ही बेलपत्र को शिवलिंग पर चढ़ाएं और बेलपत्र को हमेशा अनामिका अंगूठा और माध्यम उंगली की मदद से चढ़ाएं और माध्य वाली पत्ती को पकड़कर शिव जी को अर्पित करें। और दोस्तों, कुछ तिथियों के बाल पत्थर तोड़ने वर्जित होते हैं, जैसे कि चतुर्थी, अष्टमी, नवमी, चतुर्दशी और अमावस को, और संक्रांति के समय और सोमवार को बेलपत्र नहीं तोड़ना चाहिए। दोस्तों, ऐसे में पूजा के समय बेलपत्र को एक दिन पहले ही तोड़कर रख लिया जाता है। दोस्तों, बेलपत्र कभी अशुद्ध नहीं होता है और पहले से ही शिवलिंग पर चढ़ाया हुआ बेलपत्र फिर से धोकर चढ़ाया जा सकता है और बेलपत्र के साथ साथ जल की धारा जरूर चढ़ाएं। तो मेरे प्यारे दोस्तों, आप लोगों को मेरी यह जानकारी कैसी लगी, प्लीज़ आप लोग हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। और दोस्तों, ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को अपने दोस्तों के पास शेयर ज़रूर करें। और दोस्तों, और ऐसी भी पेड़ पौधों से रिलेटेड जानकारी के लिए आप लोग हमेशा ऐसे ही जुड़े रहे मेरे JH Tree Hindi YouTube channel के साथ। धन्यवाद। हर हर महादेव।